अगर तुम्हारा दिल, दिमाग और घुटना एक लाइन में काम कर रहा है तो तुम इस बारे में सोच सकते हो आपको लग रहा होगा ये मैं क्या बोल रहा हूँ लेकिन यही बात अगर मैं किसी भारतिय सेना की जाबास से पूछता तो वो शायद पलट कर जवाब देता पैरा एस एफ ये शब्ध हरुस भारतिय सेना के शूरवीर को याद होंगे जिसने सबसे खतरनाक कमांडो ट्रेनिंग को पास किया हो और अपने सिर पर मैरून बैरेट और सीने पर बलिदान बैज सजाया हो डेजर्ड स्कॉर्पियोन यानी रेगिस्तानी बिच्छू एक घातक और जानलेवा हमलावर जिसका काटा हुआ पानी भी नहीं मांग पाता भारतिय सेना के विशेश दल दस पैरा एस एफ को भी इसी नाम से बुलाया जाता है इन्हें दुश्मन के घर में घुश कर उसे तभा करने में महारत हासिल है लोहे से भी मजबूत जिस्म उससे भी मजबूत होसला और दम रखने वाले गिंती के इन शूरवीरों में से ही एक थे करनल संग्राम सिंग भाटी थे ये थे बोलते हुए तकलीफ हो रही है लेकिन वास्विक्ता यही है शौरे चक्र से सम्मानित करनल संग्राम सिंग भाटी ने आज से करीब चार साल पहले दिल्ली में सैना के आरार अस्पताल में वीरगती को प्राप किया वो बीमार थे उन्हें मल्टी ओर्गन फेलर हुआ था राजिस्थान की मिट्टी ने इस देश के लिए अपना लहू बहाने वाले कई शूर वीरों को जन्द दिया है राजिस्थान की माटी उनके जन्द से ही नहीं कर्म और नाम से भी जुड़ी रही वो रगिस्तान के असली स्कॉर प्यों थे जब कभी विभातिय सेना की स्पेशल फॉर्सस के कोवर्ट ओपरेशन का नाम होगा जिक्र होगा तब तब उनका जिक्र जरूर होगा और हमारे रणबाकुरे कर्णल संग्राम सिंग भाटी का नाम जरूर आएगा दुश्मन के ठिकाने में घुसकर उन्हें मारने में कर्णल भाटी का कोई तोड नहीं था आतंकी भी ये नाम सुनकर काप जाते थे जब भी जम्मू कश्मीर में आतंक के खिलाफ पैराएसेफ की खतरनाक या कहें आत्मघाती ओपरेशन का जिक्र होगा तब तब कर्णल संग्राम सिंग भाटी को याद करना लाजमी हो जाएगा इस्पेशल फोर्सेस से जुड़े हुए जवानों और उसमें रूची रखने वालों के लिए दस पैराएसेफ के कर्णल संग्राम सिंग का नाम एक आदर्श है जिनके पच्चिन्नों पर कई और योधा चलने के लिए समर्पित है आज से करीब 24 साल पहले ये ओपरेशन किसी भी तरह के आत्मखाती ओपरेशन जैसा ही था क्योंकि भारत्य सेना के नेजर संग्राम सिंग को खुद आतंकवादी बनना पड़ा था बेहत खतरनाक आतंकवादी संग्ठन लस्करे तवयबा की रीड तोड़ने के लिए किये गए इस ओपरेशन ने ये साबित भी किया कि भारत्य सेना बड़े से बड़े जिहादियों से उसी के स्टाइल में उससे निपटने की तागत रखती है तब के मेजर संग्राम सिंग्भाटी और उनके साथी कैप्टन विकास ने ऐसे नौजवानों का रूप धरा जो समाज की मुखिधारा से अलग हो गए थे भटक चुके थे ऐसे ही तो भटके नौजवानों को अपना चारा बनाने वाले आतंकी संगठनों में से एक लशकरे तोईवा को भी उन जवानों में भारत में तबाही मचाने वाले एकों वाली संभावनाएं वो जज़वाद दिखाई दिये इसके बाद आतंकवादी उन्हें अपने ठिकाने पर ले गए चार दिन आतंकवादियों के साथ उनके बीच में गुजारने के बाद मेजर संग्राम सिंग भाटी और कैप्टन विकास लोटे तो उनके पास लशकरे तयबा के बारे में कई जानकारियां जमा हो चुई थी इतना ही नहीं उन्होंने वहाँ मौजूद चार आतंकवादियों का खात्मा भी किया जब वो लोटे तो उनकी दी गई खूफिया जानकारियों के आधार पर सुरक्षा बलो ने कारिवाई की जिससे उस आतंकी गुट के पाउँ घाटी में उखड गए इस सुरवीरता और साहस के लिए मेजर संग्राम सिंग को वर्ष 2000 में राष्ट्रिपती से शौरी चक्र से नवाजा गया उन्होंने ऐसे कई अंटी टेरियर आउपरेशन्स को अंजाम दिया था जिसमें उनका मौत से कई बार आमना सामना हुआ और वो हर बार उसे मात देकर आ जाते थे रेगिस्तान के बिच्छू कहलाने वाले स्पेशल फोर्सेस के असली स्कॉर्पियन का शनिवार सैनिक सम्मान के साथ 19 सक्टूवर 2018 को जोथपुर में अंतिम संसकार किया गया था उनके सोक संतप्त परिवार में उनकी पतनी और दो बेटियां है कहते हैं एक बलिदानी एक शूरवीर एक वीर सपूत को सच्ची सरधांजिली यही होती है कि उन्हें हमेशा याद रखा जाए बहादुरी के किस्सों और कहानियों के जरिए हम अपने सूरवीरों को न भूलेंगे और न अपने आने वाली पीड़ी को भूलने देंगे यह श्रिवालिक जर्नल वचन देता है अपने सभी साथियों को जै हिंद जै भारत अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन दबाना न भूलें अगर आप हमारी वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो और लाइक करना न भूलें